Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो ये है fourth of October current affairs guys, बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, आप इनको डेली बेसिस पे कवर करते रहिएगा। कोई भी आपका डाउट है, सजेशन है, फीडबैक है, उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखा करिए, जिससे कि पूरी की पूरी चीज़ें जितने भी इसमें चीज़ें बताई गई हैं सबके सब आपको समझ में आ जाएँ और कोई भी ऐसी चीज़ ना हो जो आपकी छूट जाए। साथ साथ बताना चाहूँगा गाइस कि FRO Mains के लिए Test Series चल रही है, आर ओ आर ओ सचिवालय के लिए भी फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है और साथ साथ पटवारी लेखपाल के लिए भी Test Series स्टार्ट हो गई है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन करंट अफेयर्स की पी डी एफ्स को रेगुलर बेसिस पे ले सकते हैं और daily M C Q practice paid group भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन सबको ज्वाइन करने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। जी एस वन से न्यूज़ आ रही है अंबेडकर सर्किट के ऊपर। तो भारत सरकार ने अंबेडकर से रिलेटेड जितनी भी जगहें थी उन सबको कनेक्ट किया है, जिससे कि वहाँ पे लोग भ्रमण कर सकें, वहाँ पे लोग घूम सकें। तो यूनियन टूरिज्म और कल्चर मिनिस्टर जो हैं जी Kishan Reddy announced a special tourist train to cover the Ambedkar circuit. तो अंबेडकर सर्किट क्या है अगर हम देखें तो गवर्नमेंट ने 2016 में एक अंबेडकर सर्किट प्रपोज किया था, या इसको पंचतीर्थ कहते हैं। पंचतीर्थ इसलिए कहा जाता है क्योंकि पांच चीज़ें हैं जो अंबेडकर की लाइफ से, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की लाइफ से जुड़ी हुई हैं और जिनको विजिट किया जाना बहुत ज़रूरी भी है। तो prime minister Narendra Modi has said the Panch Tirth would include, एक तो जन्मभूमि है अंबेडकर की बर्थ प्लेस जो है मध्य प्रदेश के महू में, फिर शिक्षा भूमि है लंदन में where he stayed while studying in the UK, फिर दीक्षा भूमि है नागपुर में जहाँ पर उन्होंने बुद्धिज़्म अपनाया, और महापरिनिर्वाण भूमि है या प्लेस ऑफ his demise है दिल्ली में। फिर एक चैतन्य भूमि आती है जहाँ पर उनका क्रिमेशन हुआ मुंबई में। तो कई सारी चीज़ें हैं, यानी कि पांच चीज़ें हैं, पांच में से चार भारत में हैं और एक लंदन में है, तो उसको तो इंक्लूड नहीं करेंगे, लेकिन इन चार चीज़ों को जिससे कि एक ट्रेन चलाई जाए जिसके माध्यम से लोग इन चारों जगहों को विजिट कर सकें, ऐसा काम किया जाएगा। The idea is to attract tourists beyond the Dalit community. Idea ये है कि ऐसा ना हो कि सिर्फ जो दलित कम्युनिटी है वही सिर्फ, क्योंकि जो दलित कम्युनिटी के मेंबर्स हैं वो इसको एक तरह से पिलग्रिमेज की तरह देखते हैं, जैसे तीर्थ यात्रा होती है वो इसको तीर्थ यात्रा की तरह करते हैं, जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर की लाइफ से जुड़ी हुई चीज़ें हैं।
The journey will include meals, ground transportation, entry to the sites, इन सब चीज़ें इसमें इंक्लूड की जाएंगी। फिर फोकस किया जा रहा है टूरिज्म सर्किट पे। गवर्नमेंट ने पंद्रह टूरिज्म सर्किट पे फोकस किया है स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत दो हज़ार चौदह पंद्रह में। एक तो रामायण सर्किट चलता है, बुद्धिस्ट सर्किट है, कोस्टल सर्किट, डेजर्ट सर्किट है ना, इको, इको सर्किट है, हेरिटेज है, north east, Himalayan, Sufi, Krishna, rural, tribal, तीर्थंकर, यानी कि अलग अलग तरह से सर्किट्स बनाई हैं, अलग अलग तरह से स्पेशल ट्रेन चलाई गई हैं, जिसके, जिससे क्या होगा कि जिस तरह के पर्सन को, अ, जिस भी सर्किट में घूमना हो वो वहाँ पे घूम सकते हैं। In terms of train collaboration, Ramayana, Buddhist और जो नॉर्थ ईस्ट सर्किट्स हैं ये ऑलरेडी एक्टिव हो चुके हैं। रामायणा के लिए ट्रेन चलती है कि राम की लाइफ से रिलेटेड, श्री राम की लाइफ से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, साइट्स हैं, उनको विजिट किया जाता है, जैसे कि अयोध्या है, फिर जनकपुरी है, नीचे रामेश्वरम है, ऐसे करके कई सारी साइट्स उसको कवर की जाती हैं। While Ambedkar will be the fourth, और अंबेडकर सर्किट जो होगा वो चौथा सर्किट होगा। तो अंबेडकर सर्किट में आप ये चार चीज़ें देख सकते हैं। क्या क्या चार चीज़ें हैं? एक तो जन्मभूमि है महू में, यहाँ पे जहाँ पे बर्थ प्लेस हुआ मध्य प्रदेश में। फिर महापरिनिर्वाण भूमि है दिल्ली में, जहाँ पे उनकी मृत्यु होती है, प्लेस ऑफ डिमाइस। दीक्षा भूमि है नागपुर में, जहाँ पे उन्होंने बुद्धिज़्म अपनाया। और चैत्य भूमि है, चैतन्य भूमि है मुंबई में, जहाँ पे उनको क्रीमेट किया गया। तो ये चार जगह तो भारत के अंदर है, और फिर पांचवी जगह जो आती है वो लंदन में है, जहाँ पे शिक्षा भूमि जिसको कहा गया, जहाँ पे उन्होंने अपनी बैरिस्ट्री की पढ़ाई की। अब देखते हैं कि ट्रेन का कोलैबोरेशन किस तरह से काम करता है। तो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने तीन हज़ार कोचेज़ को रिजर्व किया है कि तीन हज़ार जो डब्बे हैं ट्रेन के, वो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के तहत स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत चलाई गई जो ये स्पेशल सर्किट ट्रेन्स थी उनके लिए उनको प्रिजर्व रखा गया है, उनको रिजर्व रखा गया है। Earlier this year a special fourteen coach train, चौदह कोच की ट्रेन चलाई गई है रामायणा सर्किट पे I R C T C के द्वारा with air conditioned three tier. तो थ्री टायर के द्वारा, यानी कि थ्री ए सी वो पूरी होगी, ट्रेन जो होगी वो पूरी थ्री ए सी में होगी। Coaches for tourist along with the pantry car, restaurant, separate coach for train staff, यानी सब चीज़ें उसके अंदर प्रोवाइड की जाएंगी। बासठ हज़ार रुपये पर पर्सन का उसका टिकट है और करीब करीब सत्रह दिन लगेंगे और पाँच सौ लोगों को वो घुमा सकती है। सत्रह से अट्ठारह दिन का टूर होगा, दिल्ली से बैठेंगे और दिल्ली ही वापस फिर उतरेंगे। नेक्स्ट आता है वोराक के बारे में कह रहे हैं। जो वोराक थे ये एक पर्सन थे जिन्होंने साइक्लोन की इंटेंसिटी कितनी होगी उसको एस्टिमेट करवाने में हेल्प की थी और जिसके वजह से आज लाखों लोगों की जान बची है। तो अभी ये एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे, इनकी डेथ हुई है। The American meteorologist Vernon Dvorak passed away at the age of hundred. तो सौ साल की उम्र में उनकी मृत्यु हुई है। In the era of advanced satellite technology, machine learning, artificial intelligence, ये जो इनकी टेक्निक थी। अब देखिए आज का समय कैसा है, सैटेलाइट टेक्नोलॉजी का हमारे पास समय है, ठीक है, मशीन लर्निंग चल रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चल रही है। इन सब के होने के बावजूद जो वोराक ने, जो वर्नन वोराक ने जो तरीका बताया था साइक्लोन को, साइक्लोन की इंटेंसिटी को मापने का, वो आज भी कारगर है। Named after him continues to be widely relied upon by forecasters till date. यानी कि जो पूर्वानुमान करता हैं वो अभी तक भी इन्हीं की दी गई टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, जबकि आज के टाइम पे इतना ज़्यादा मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया है। तो ये कौन थे अगर हम देखें तो ये एक अमेरिकन मीटरोलॉजिस्ट थे। इनको क्रेडिट किया जाता है कि इन्होंने वोराक, जिसको डोराक भी पढ़ा जा सकता है, वोराक ना पढ़ के इसको डोराक पढ़ लो, तो इस तरह की टेक्निक इन्होंने डेवलप की थी इन द अर्ली नाइनटीन सेवेंटीज़। तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में यानी आज से पचास साल पहले इन्होंने ये तकनीक बनाई थी। The technique has been upgraded multiple times, और उसके बाद से जब से ये टेक्निक बनी है उसके बाद ये कई बार इसको रिवाइज किया जा चुका है। And after a recent software update in May this year it has been named the advanced Dvorak technique. और अब बाद में जब इसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया अब इसको एडवांस्ड डोराक टेक्निक कह दिया गया है, जिसको नेशनल हरिकेन सेंटर जो है नोवा का उसने बनाया है, यानी कि उसने इसको नाम दिया है। The updated technique the American meteorologist has said would improve the tropical storm forecasts by many folds. तो उनका कहना ये था कि जो टेक्निक अपडेट हुई है इसके वजह से जो फोरकास्टिंग है ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स की, यानी कि जो ट्रॉपिकल एरिया है वहाँ पे जो तूफ़ान आते हैं, समुद्र की जो तूफ़ान आते हैं, उनको हम प्रेडिक्ट आराम से कर सकते हैं। तो डोराक टेक्निक क्या है अगर हम देखें तो सबसे पहले ही 1969 में डेवलप की गई थी और इसको पैसिफिक ओशन में यानी कि प्रशांत महासागर में जो तूफ़ान आया करते थे उनको प्रेडिक्ट करने के लिए, उनकी इंटेंसिटी को मापने के लिए यूज़ किया जाता था। Forecasters used the available satellite images obtained from polar orbiting satellites. उस टाइम पे जो पोलर ऑर्बिटिंग सैटेलाइट्स हुआ करती थी उनकी मदद से, उनकी इमेजेस की मदद से हम अनुमान लगाया करते थे। During day time images in the visible spectrum were used और रात में इंफ्रारेड इमेजेस का इस्तेमाल किया जाता था। Dvorak technique was a cloud pattern recognition technique. अच्छा, डोराक टेक्निक क्या थी ये? ये क्लाउड को पैट, जो क्लाउड का पैटर्न है, क्लाउड का क्या पैटर्न है उसको रिकॉग्नाइज करने की टेक्निक थी, based on a concept model of the development and decay of the tropical cyclone. तो ये किस चीज़ की कॉन्सेप्ट बेस्ड थी कि किस तरह से एक ट्रॉपिकल साइक्लोन डेवलप हो रहा है और किस तरह से वो खत्म हो रहा है, तो उस चीज़ के ऊपर ये टेक्निक डिपेंडेंट थी। It is the Dvorak technique which gives the best estimates of the cyclone intensity. तो ये डोराक टेक्निक ही थी जो बहुत ही अच्छे से एस्टिमेट बताती थी कि साइक्लोन की इंटेंसिटी क्या है, a vital component while issuing weather warnings, क्योंकि जब वेदर की वार्निंग दी जाती है तो इसलिए उसके टाइम पे बताया ही जाता है ये चीज़ कि जो साइक्लोन है वो कितना तेज़ आएगा, कब टकराएगा ज़मीन से, तो ये सब चीज़ें बताई जाती हैं लोगों को, जिससे कि उन लोगों की जान बचाई जा सके। नेक्स्ट आता है जी एस टू से न्यूज़ आ रही है सबसे पहले कि एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है आयुर्वेद डे को सेलिब्रेट करने के लिए 2022 के। तो All India Institute of Ayurveda, Ministry of AYUSH के अंडर जो है उसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है आयुर्वेद डे के लिए। इसको हर दिन हर घर आयुर्वेद के थीम के साथ इसको सेलिब्रेट किया जाएगा OCTOBER 23 को।
नेक्स्ट आता है रक्तदान अमृत महोत्सव स्टार्ट किया गया है सत्रह सितंबर से। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने प्लान किया है कि वो एक nation wide mega voluntary blood donation drive, यानी कि लोग अपनी स्वेच्छा से ब्लड डोनेट करेंगे, जिसको रक्तदान अमृत महोत्सव कहा गया है। सत्रह सितंबर से इसको स्टार्ट किया गया है। एक लाख यूनिट जो है खून की वो इकट्ठी करने की, कलेक्ट करने की बात कही जा रही है। The drive hopes to create a database of donors who can be called upon at times of emergency. The drive would continue till October one. जो ड्राइव है ये एक OCTOBER तक चलेगी और national voluntary blood donation day, मतलब जो उस दिन है एक OCTOBER को गया है national voluntary blood donation day, तब तक ही चला था। एक अच्छी खबर आ रही है कि इंडिया और चाइना, डिफेंस से न्यूज़ है या इंटरनेशनल रिलेशंस आप कहते हैं कि न्यूज़ है, कि भारत और चाइना ने जो पी पी फिफ्टीन है, यानी कि जो पेट्रोलिंग पॉइंट पंद्रह है लद्दाख में गोगरा हॉट स्प्रिंग वाला, वहाँ से पीछे हटने की बात मंजूर कर ली है और दोनों सेनाएँ जो हैं वो पीछे आ गई हैं। तो भारत और China carried out verification to confirm withdrawal of troops from patrolling point fifteen in the Gogra hot springs area of eastern Ladakh. तो पूर्वी लद्दाख का जो गोगरा हॉट स्प्रिंग्स का एरिया है वहाँ पे कंप्लीट डिसएंगेजमेंट हो गया है, जो कि एक अच्छी बात है। Demchok is one of the two mutually agreed disputed areas in eastern Ladakh. तो डेमचौक अभी भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है, while Depsang plains is one of the eight friction points in the area. Demchok while there are varying claims, अब देखिए सवाल कैसे पूछा सकता है, आपसे सवाल भी पूछा जा सकता है कि डेमचौक कहाँ है, देपसांग प्लेन्स क्या कहाँ है, या ये अभी न्यूज़ में थे, ये कहाँ पे हैं, गोगरा हॉट स्प्रिंग्स कहाँ पे हैं, तो ये लद्दाख यूनियन टेरिटरी में है। और इसकी हमें एक मैप के थ्रू और बहुत ही प्रिसाइज लोकेशन भी पता करनी होगी। ये आपको नॉर्थ से साउथ में और ईस्ट से वेस्ट में भी लगाने के लिए पूछ सकता है UPSC या कोई भी PCS, UPPCS या Uttarakhand PCS, कि इनकी लोकेशन को आप वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू वेस्ट लगाइए या नॉर्थ टू साउथ लगाइए कि डेमचौक कहाँ है, डेमसा डेपसांग प्लेन्स कहाँ पे हैं, गोगरा हॉट स्प्रिंग्स कहाँ पे हैं, तो ये सब चीज़ें। नेक्स्ट आती है जी एस थ्री से न्यूज़ आ रही है कि सनफ्लावर ऑयल का, यानी कि जो सूरजमुखी का तेल है उसका जो भारत इंपोर्ट कर रहा है वो नब्बे परसेंट बढ़ गया है अगस्त में। कल ही हमने जो CURRENT AFFAIRS कवर किए थे गाइस, उसमें ये कवर किया था कि भारत ऑयल सीड्स पे, तिलहन तेलों पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है दूसरे देशों पे, क्योंकि हमारे यहाँ की जो डिमांड है वो इतनी ज़्यादा है कि हमें बहुत ज़्यादा तेल जो है, तिलहन तेल जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट करना पड़ता है। After the Ukraine crisis, Russia और Argentina have emerged as major suppliers of sunflower oil. अब देखिए, पहले यूक्रेन से आया करता था सूरज, सूखी हुई सूरजमुखी, यूक्रेन बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है उसका। तो यूक्रेन और रशिया क्योंकि युद्ध में है, तो रशिया और अर्जेंटीना अब मेजर सप्लायर बन गए हैं सनफ्लावर ऑयल के भारत को। और इनका जो कुकिंग ऑयल का जो इम्पोर्ट है वो 89.6% बढ़कर 1.35 लाख टन हो गया है अगस्त अगस्त के अंदर। India the world leading vegetable oil buyer is dependent on imports of sunflower oil which constitute 16% of the total edible oil imports. यानी कि जो सूरजमुखी का तेल है, हम जितना भी तेल इंपोर्ट करते हैं सारा खाने का तेल, उसमें से 16% तेल जो होता है वो सूरजमुखी का तेल होता है।
नेक्स्ट आता है साइंस एंड टेक से न्यूज़ है कि रशिया की जो एक ऑर्गेनाइजेशन है रॉस एटम, वो एक जो ईवी बैटरी होती है यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो बैटरी फॉर्मेशन होता है, कार्बन फाइबर वेंचर को भारत के साथ करना चाह रही है। तो Russia's Rosatom state nuclear energy corporation, जिस तरह से भारत में न्यूक्लियर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है, उस तरह से रशिया की एक रॉस एटम वहाँ की अपनी एक न्यूक्लियर एनर्जी कॉरपोरेशन है जो कि एक global nuclear energy solution provider है। वो कॉपरेट करना चाहती है भारत के साथ अलग अलग फील्ड्स में, जैसे कि लिथियम बैटरीज हो गई, कार्बन फाइबर है, न्यूक्लियर मेडिसिन है, मॉडर्न रेडिएशन टेक्नोलॉजी है और विंड एनर्जी है। यानी कि कई सारे सेक्टर में, पावर के सेक्टर में आप कह सकते हैं बेसिकली वो डील करना चाह रही है। Entity is set to establish Europe's largest lithium battery production facility in its homeland in the wake of the rapidly increasing demand for electric vehicles across the globe. तो ये एंटिटी चाह रही है कि यूरोप का सबसे बड़ा जो लिथियम बैटरी प्रोडक्शन है वो वहाँ पे इस्टेब्लिश किया जाए। लेनिनग्राड न्यूक्लियर पावर स्टेशन जो है रशिया का सबसे बड़ा न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स है, ये आपको पता होना चाहिए। और रॉस एटम जो है वो भारत में जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है तमिलनाडु का, उसमें उसको कौन बना रहा है, उसको रशिया की हेल्प से, रशियन कोलैबोरेशन की हेल्प से हम लोग बना रहे हैं। नेक्स्ट आता है fall in natural rubber prices in India, कि जो नेचुरल रबर के जो प्राइसेस हैं वो घटते जा रहे हैं लगातार। केरला के जो किसान हैं उनकी दिक्कतों का, उनकी दिक्कतों को और ज़्यादा बढ़ावा मिल गया है। पहले ही वो कोरोना से ग्रस्त थे, कोरोना महामारी के बाद से उनको बहुत सारी दिक्कतें थी और अब रबड़ की जो दाम हैं वो और घट गए हैं, तो उसकी वजह से उनको और ज़्यादा दिक्कतें आ गई हैं। After a moderate post pandemic revival, the price of natural rubber has crashed to a sixteenth month low of rupees डेढ़ सौ पर किलो। तो पोस्ट पेंडेमिक यानी पेंडेमिक के बाद थोड़ा बहुत तो राइज हुआ मार्केट में, लेकिन उसके बाद वापस मार्केट बहुत तेज़ी से गिर गया और अब डेढ़ सौ रुपये प्रति किलो पर आ गया है रबड़ के दाम। The price of latex which soared during the pandemic due to high demand of glove makers took a more severe drubbing with its prices rolling down below rupees one twenty. Latex के जो दाम थे, जो एक पेड़ से एक पदार्थ निकलता है जिससे रबड़ बनती है या चिपचिपा एक पदार्थ होता है ये, तो ये जो पदार्थ है इसकी जो कॉस्ट थी जिस टाइम पे पेंडेमिक चल रहा था, क्योंकि उस टाइम पे ग्लव्स बनाने थे, तो उस टाइम पे इसके दाम बहुत तेज़ी से बढ़ गए थे, लेकिन अब वापस से जब इसकी डिमांड ख़त्म हो गई है तो अब इसके दाम जो हैं बहुत ज़्यादा कम होकर एक सौ बीस रुपये तक गिर गए हैं। Under the aegis of the National Consortium of Regional Federations of Rubber Producer Societies, एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है ये रबर ग्रोअर्स के लिए, वो सारा दिन उन्होंने सिट इन दिया है, एक प्रोटेस्ट करा है रबड़ बोर्ड के हेडक्वार्टर के सामने, जो कि कहाँ पे है, कोट्टायम केरला में है। ये आपको पता होना चाहिए कि रबर बोर्ड का हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा आपको, कोट्टायम केरला में मिलेगा।
तो अब बात यह आती है कि फॉल क्यों हुआ है प्राइसेस में, यानी कि जो दाम गिरे हैं रबड़ के वो इतनी तेज़ी से दाम क्यों गिरे हैं। अगर हम देखें, current fall in prices is attributed primarily to a weak Chinese demand. Important बात यह है कि चाइना के अंदर डिमांड नहीं है इस टाइम पे, यूरोप में एनर्जी क्राइसिस चल रहा है अलॉन्ग विद हाई इन्फ्लेशन, महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही है, इंपोर्ट गलत लोग जो हैं इंपोर्ट नहीं करना चाह रहे हैं, और, और भी कुछ चीज़ें हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि सभी तरह से व्यापार इस तरह में इस समय बिल्कुल बंद है, जिसकी वजह से रबड़ के जो दाम है वो बहुत तेज़ी से गिरे हैं। जो भारत की जो ट-, टायर इंडस्ट्री है is sitting pretty on an ample inventory. Bharat में जो टायर, क्योंकि रबड़ का जो मुख्य काम है आज के टाइम पर अगर हम देखें वो गाड़ियों की व्हीकल्स के टायर बनाने का है, तो उससे सबसे ज़्यादा टायर्स बनते हैं। तो लेकिन इस टाइम अगर भारत में देखें तो अच्छा खासा टायर का प्रोडक्शन हो रहा है, तो और रबड़ की डिमांड नहीं है, अ, क्योंकि हमने रबड़ जो इंपोर्ट करी है वो कहाँ से करी है, आइवरी कोस्ट से और फार ईस्ट से। Where does India stand in terms of the production and consumption of natural rubber? अगर हम देखें तो भारत इस टाइम पे दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है नेचुरल रबर का और सेकंड सबसे बड़ा कंज्यूमर है इस मटेरियल का। यानी कि रबड़ के हम प्रोड्यूसर सबसे बड़े पाँचवें नंबर के हैं और जो कंज्यूमर हैं, उपभोक्ता हैं, वो दूसरे नंबर के हैं। चालीस परसेंट भारत का जो टोटल नेचुरल रबर है वो हम इंपोर्ट से ही हमारा काम चलता है। यानी कि भारत में रबड़ की दाम, रबड़ की जो, अ, डिमांड है वो इतनी ज़्यादा है कि अभी भी हमें रबड़ इंपोर्ट करना पड़ता है। भारत में जो रबड़ बनता है उससे भारत की डिमांड पूरी नहीं हो पाती है। A latest report by the Rubber Board has projected the national rubber production and consumption in India during दो हज़ार बाईस तेईस as साढ़े आठ लाख टन। अब ये कहा जा रहा है कि भारत में जो प्रोडक्शन है और कंजम्पशन है वो साढ़े आठ लाख टन है, यानी कि प्रोडक्शन तो साढ़े आठ लाख टन है, लेकिन भारत में जो खपत है वो बारह लाख नब्बे हज़ार टन है। यानी आप ये कह सकते हैं करीब करीब चार लाख चालीस हज़ार टन हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, क्योंकि इतनी ज़्यादा हम कमी पे बैठे हैं। The production of the material improved by eight point four percent, जो प्रोडक्शन है वो इम्प्रूव हुआ है और हम सात लाख पचहत्तर हज़ार टन को हमने प्रोड्यूस करा है पिछले साल के कंपेयर में, सात लाख पंद्रह हज़ार टन के कंपेयर में। जो इंक्रीज़ हुआ है यील्ड में, tappable area and area tapped during the year contributed to the rise in production. अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो ऑटो टायर इंडस्ट्री है, यानी कि मोटरसाइकिल के लिए, वाहनों के लिए, कार्स के लिए, ट्रक्स के लिए जो टायर बनते हैं, उनको जो बनाने वाला सेक्टर है, उनकी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है, वो रबड़ का तिहत्तर परसेंट जो भारत में कंज्यूम होता है वो वहीं पे कंज्यूम होता है। यानी कि तिहत्तर परसेंट रबड़, अगर सौ किलो रबड़ पैदा हुई है तो उसमें से तिहत्तर किलो रबड़ तो हमारी किसमें ख़त्म हो जाएगी, टायर बनाने की इंडस्ट्री में ही यूज़ होती है, बाकी और रबड़ और जगह पे इस्तेमाल होती रहती है। Import of the material meanwhile increase to five lakh ton, five lakh forty six thousand ton बढ़ गया है, चार लाख दस हज़ार से लेके पाँच लाख छियालीस हज़ार टन बढ़ गया है अभी ये। यानी कि भारत में जो कंजम्पशन है वो तेज़ी से रबड़ का बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे व्हीकल्स बढ़ रहे हैं वैसे वैसे टायर्स की डिमांड भी बढ़ती जा रही है।
किसानों की क्या डिमांड है, अगर हम किसानों की डिमांड पूछें, the key demands they have raised to the union government include raising the import duties on latex products, कि जो लेटेक्स के प्रोडक्ट्स हैं उन पे इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई जाए। Compound rubber to make it on a par with natural rubber, कि जो कंपाउंड रबर बाहर से आ रही है और जो भारत में नेचुरल रबर हो रही है दोनों के दाम सेम हो, बाय अदर पच्चीस परसेंट और रुपीज़ थर्टी पर किलो। तो it's demand to the state government. अब देखिए क्या हो रहा है कि भारत में जो बन रही है वो नेचुरल रबर है, बाहर से कंपाउंड रबर आ रही है, सिंथेटिक रबर आ रही है, जिसके वजह से भारत के जो नेचुरल रबर के जो दाम हैं वो ज़्यादा हैं, बाहर से जो दाम आ रहे हैं वो कम हो रहे हैं, तो लोग बाहर की रबड़ खरीदना प्रेफर कर रहे हैं, ना कि भारत की बनी हुई नेचुरल रबर। तो उनका कहना यह है कि बाहर की रबड़ पे अगर हम इंपोर्ट ड्यूटी लगा देंगे तो एक शुल्क लगा देंगे तो वो उसके दाम बढ़ जाएंगे, जिससे कि वो भारत के रबड़ के जो दाम हैं उसके बराबर आ पाएगी। Its demand to the state government are to raise the replanting subsidy in Kerala which remains at पच्चीस हज़ार रुपये पर हेक्टेयर, और सपोर्ट प्राइस जो है वो दो सौ रुपये, स्टेबलाइजेशन स्कीम जो है दो सौ रुपये है एक सौ सत्तर रुपये से। नेक्स्ट इकोनॉमी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है विंडफॉल टैक्स का। अब देखिए विंडफॉल टैक्स कुछ दिनों पहले भी कवर किया गया था। विंडफॉल टैक्स वो टैक्स होता है जो सरकार, किसी भी देश की सरकार कुछ समय के लिए लगाती है और किसी ऐसी इंडस्ट्री पे लगाती है जहाँ पे उसको ये उम्मीद होती है कि उस इंडस्ट्री ने बहुत कम समय में बहुत अच्छा गेन कर लिया हो, बहुत अच्छा पैसा कमा लिया हो, तो उस पर ये एक्स्ट्रा टैक्स लगा दिया जाता है। Windfall taxes are design to tax the profits of a company, यानी कि एक कंपनी के जो प्रॉफिट्स आए हैं उस पर टैक्स लगाने का काम करती है windfall tax. Derives from an external sometimes unprecedented event, यानी कुछ ऐसे इवेंट, यानी कुछ ऐसी चीज़ें हो जाएं जो पहले से ना हुई हो, पहले कभी ना हुई हो, यानी कि अभूतपूर्व घटनाएं हुई हों, तो उनके लिए ये टैक्स लगाया जाता है। फॉर इंस्टेंस जैसे कि अभी एनर्जी प्राइस में राइज हो गया है as a result of Russia Ukraine conflict. Russia में और यूक्रेन में जो युद्ध चल रहा है इसके वजह से तेल के दाम में जो बढ़ोतरी हुई है, इसके वजह से क्या हो रहा है कि जो विंडफॉल टैक्स है ये लगाया गया है। सरकार को ये लगता है कि कंपनीज ने इस टाइम पे अच्छा मुनाफा कमाया है तो उनसे हम मुनाफे का कुछ प्रतिशत ले लें। These are profits that can not be attributed to something the firm actively did, like an investment strategy और एन एक्सपेंशन ऑफ बिजनेस। तो उनका कहना यह है कि ये ऐसा प्रॉफिट है कि कंपनी के एक्सपेंड करने पे या कंपनी ने कुछ और नया इनिशिएटिव लिया है उसके वजह से हुआ है, ऐसा नहीं है। परिस्थितियाँ कुछ ऐसी बन गई हैं जिसके वजह से उसको ये एक्स्ट्रा बेनिफिट हुआ है। तो सरकार चाहती है कि अगर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट हुआ है तो सरकार को भी आप एक्स्ट्रा टैक्स दो। US Congressional Research Service defines a windfall as an unearned unanticipated gain, यानी कि ये अनअर्नड है, यानी कि आपने खुद कमाया नहीं है, ये आपको मिल गया है। अनएंटिसिपेटेड, आपने इसकी इच्छा भी नहीं की थी तब भी आपको मिल गया है। Gain in income through no additional effort और एक्सपेंस, आपने कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करा, कोई एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करी, लेकिन उसके बावजूद अगर आपको ज़्यादा फायदा मिल रहा है तो सरकार उस पर आपका टैक्स काटेगी। Governments typically levy this as a one off tax retrospectively over and above the normal rates of tax. तो जो नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स है वो तो लगता ही है, और इसको रेट्रोस्पेक्टिवली भी लगाया जा सकता है, यानी कि पहले से भी लगाया जा सकता है कि मान लेते हैं आज हम अगर अगस्त, अगर हम आज OCTOBER में बैठे हैं तो हो सकता है कि ये टैक्स आपको अगस्त से या जुलाई से लगा देंगे टैक्स आपके ऊपर, और कहें कि उस टाइम पे जो आपने बेनिफिट कमाया था उसका पैसा आप एक बार वन टाइम आप पेमेंट इसका कर देंगे। वन एरिया जहाँ पे ये टैक्स बहुत ज़्यादा लगाया जाता है वो है ऑयल मार्केट, क्योंकि ऑयल का जो मार्केट है, क्रूड ऑयल का जो मार्केट है वो इतना ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, कभी उसके दाम घट जाते हैं, कभी उसके दाम बढ़ जाते हैं, तो इस वजह से यहाँ पे लगाना ये सरकार के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। There have been varying rationale for governments worldwide to introduce windfall taxes from redistribution of unexpected gains when high price benefit. उनका कहना यह है कि जो बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपका जो हुआ है प्राइस के बढ़ने से, हम उसका क्या करेंगे, रीडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, यानी कि उस पैसे को वापस से बांट देंगे लोगों के अंदर, उनको कुछ हम सोशल वेलफेयर का काम कर देंगे इस तरह से। सेंट्रल गवर्नमेंट ने 1 जुलाई को इंट्रोड्यूस किया था विंडफॉल टैक्स ऑफ रुपीज़ तेईस हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति टन डोमेस्टिक क्रूड ऑयल प्रोडक्शन पे, जो कि कहा जा रहा है कि 4 बार अब तक रिवाइज़ किया जा चुका है। लेटेस्ट वर्जन उसका 31 अगस्त को आया, जब इसको तेरह हज़ार रुपये, तेरह हज़ार तीन सौ रुपये कर दिया गया पर टन तेरह हज़ार रुपये से। तो कंट्रीज़ क्यों लगा रही हैं इसको? क्योंकि तेल के दाम, गैस के दाम और कोल के दाम जो हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं पिछले साल से, और first two quarters of the current year although they have reduced recently. Pandemic से रिकवरी हुई है, सप्लाई इश्यूज़ में दिक्कत आ रही है रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के वजह से, इसके वजह से जो एनर्जी की डिमांड है वो भी बढ़ी है और उसके जो दाम हैं वो भी बढ़े हैं। In July India announced a windfall tax, हमने पढ़ी लिया है ये कि एडिशनल एक्साइज लेवी भी लगाया गया है एटीएफ पे, यानी कि डीजल पे, पेट्रोल पे और एयर टर्बाइन फ्यूल, यानी कि जो हवाई जहाज में या हेलीकॉप्टर्स में जो तेल डलता है उसकी बात की जा रही है। Also India's case was different from other countries as it was still importing discounted Russian oil. अब देखिए विंडफॉल टैक्स लगाया तब जाता है अगर आपका देश अच्छा कर रहा हो और आपको दूसरे देशों से तेल ना इंपोर्ट करना पड़ता हो, लेकिन भारत अभी भी कई देशों से तेल इंपोर्ट करता है, तो फिर विंडफॉल टैक्स लगाने का भारत में क्या मकसद है, ये सवाल पूछा जा रहा है। Prelims के लिए कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं कि एससीओ का समिट हुआ है 2022 का समरकंद में, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। उज़्बेकिस्तान एससीओ समिट जो है वो 15, अ, मेंबर्स को उसमें इंक्लूड कर रहा है, 15 लीडर्स वहाँ पे आए हैं, तो 8 तो मेंबर स्टेट्स हैं और जिसमें से 4 तो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं और 4 चाइना, इंडिया, पाकिस्तान और रशिया हैं, 8 ही हो गए हैं। फिर ऑब्जर्वर स्टेट्स कौन-कौन से हैं, बेलारूस है, मंगोलिया है और ईरान है, और ईरान जो है इस साल परमानेंट मेंबर बन गया है एससीओ का। अफगानिस्तान को इन्वाइट नहीं किया गया है। और जो गेस्ट कंट्रीज़ हैं वो कौन-कौन हैं, वो हैं अर्मेनिया, अजरबैजान, टर्की और तुर्कमेनिस्तान। फिर एक आभानेरी फेस्टिवल होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूछा जा सकता है आपसे कि आभानेरी फेस्टिवल कहाँ होता है, तो ये राजस्थान में होता है, 27-28 सितंबर के बीच में हुआ। एक लेजेंडरी फ्रेंच फिल्म मेकर थे जीन लुक गोडार्ड, उनकी डेथ हो गई है 91 की एज में। और इंडिया, इंडियन एयरफोर्स ने ऑस्ट्रेलिया में एक एक्सरसाइज चल रही है पिच ब्लैक, उसमें इंडियन एयरफोर्स हिस्सा लेगी क्योंकि ये एक एयर डिफेंस की एक्सरसाइज है। तो इसी साथ आज के CURRENT AFFAIRS कंप्लीट होते हैं गाइस। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सजेशन है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.